Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं करी पत्ता के बारे में बात करूंगी कि इसे आपको किस मौसम में लगाना चाहिए, कितने बड़े पॉट में लगाना चाहिए, किस तरह की मिट्टी तैयार करनी चाहिए और आपका करी पत्ता क्यों नहीं चलता है, इसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगी। और फ्रेंड्स, इसके अलावा करी पत्ता को घना कैसे बनाया जाता है, इनके सीड्स को कब ग्रो करना चाहिए और इनके सीड्स कब बनते हैं, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगी, तो पूरे वीडियो में बने रहिएगा। फ्रेंड्स, आप नर्सरी से प्लांट ले तो आते हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं कि आपका ये प्लांट ख़राब हो जाता है। बहुत से लोगों का कमेंट आता रहता है कि ये गमले में नहीं चलता है, तो उसके भी कुछ कारण होते हैं जो मैं आपको इसमें बताऊंगी। फ्रेंड्स, जब भी आप नर्सरी से पौधा ख़रीदें तो आप या तो बारिश के मौसम में ख़रीदें या तो मौसम ऐसा होना चाहिए ना ही ज़्यादा गर्मी हो ना ज़्यादा सर्दी, तब इस प्लांट को ख़रीद कर आप लाइए और गमले में शिफ्ट करिए। शिफ्ट करने के बाद इसमें बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है, हो सके तो एक दो दिन छोड़ कर ही इसमें पानी दें। ज़्यादा पानी देने से ये पौधा बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। इस प्लांट को गमले में शिफ्ट कैसे करते हैं उसका वीडियो भी मैंने डिटेल में बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट तो ये होता है कि इसको किस साइज़ के गमले में लगाना चाहिए। करी पत्ता जब भी आप लगाएं तो लगभग 10 से 12 इंच के गमले में ही लगाना चाहिए और गमला हमेशा मिट्टी का ही लेना चाहिए। मिट्टी के गमले में बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। अब बात करते हैं इसकी मिट्टी कैसे तैयार करनी चाहिए। मिट्टी हमेशा वेल ड्रेन ही तैयार करनी चाहिए। इस पौधे को ज़्यादा नमी पसंद नहीं होती है, तो इसकी मिट्टी रेतीली ही तैयार करें। इसकी मिट्टी तैयार करने के लिए 50% आप गार्डन सॉइल ले लीजिए, 20% आप खाद ले लीजिए और 30% आप सैंड ले लीजिए। रिवर सैंड आती है, उसको ज़रूर मिक्स करिए, उससे इसमें पानी रुका नहीं रहता है और मिट्टी हमेशा भुरभुरी सी बनी रहती है, जिससे ये पौधा बहुत अच्छे से चलता है। और फ्रेंड्स, ये सन लविंग प्लांट होता है तो इसको पाँच से छः घंटे की धूप चाहिए होती है। इसको हमेशा ऐसी जगह रखिए जहाँ डायरेक्ट सनलाइट आती हो। और फ्रेंड्स, इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आपको महीने में एक बार गुड़ाई ज़रूर करनी है। जब भी फ्रेंड्स इसकी गुड़ाई करें तो एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, इसकी जड़ें ऊपर की साइड होती हैं। अगर इनकी जड़ें कट जाती हैं तो ये पौधा शौक में चला जाता है। तो गुड़ाई करते समय आपको बहुत ही सावधानी से गुड़ाई करनी होगी ताकि इनकी जड़ें ना कटें। फ्रेंड्स, पौधे में समय-समय पर गुड़ाई करने से मिट्टी में हवा का संचार अच्छा रहता है, जिससे रूट में वृद्धि होती है और पौधे की भी ग्रोथ अच्छी देखने को मिलती है। आपको इस तरह से हर परमानेंट प्लांट की गुड़ाई समय-समय पे करनी चाहिए, इससे प्लांट बहुत अच्छा हो जाता है।
आपको उसका रिजल्ट भी अलग से देखने को मिलेगा। जो भी प्लांट आपके पास हों उनकी गुड़ाई महीने में एक बार ज़रूर किया करें। और फ्रेंड्स, इसको घना बनाने के लिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है। जब भी आप नर्सरी से लेके आएँ, जब इसकी ऊपर की ब्रांच आने लगे तो उसको आपको हाथों से पिंच कर देना है और ऐसा आपको बार-बार करना है। जितना ज़्यादा आप इसकी पिंचिंग करेंगे उतना ही ज़्यादा ये पौधा घना होता चला जाएगा। किसी भी प्लांट को फ्रेंड्स घना बनाने के लिए उसकी प्रूनिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है। जब आप प्रूनिंग करते हैं तो उसमें अलग से ब्रांचेज आती हैं। एक ब्रांच पे आपको दो ब्रांच मिलेंगी, तब ये प्लांट अपने आप घना होता चला जाता है। ऐसा करने से मेरा प्लांट तो इतना ज़्यादा घना हो गया है कि वीडियो में इसकी स्टेम नहीं दिखाई दे रही है, आपको हल्की सी दिख रही होंगी कि इसमें देखिए एक जगह मैंने प्रूनिंग की है तो तीन से चार ब्रांचेज निकल आई हैं। तो इसी तरह से आपको इसको घना बनाने के लिए टाइम टाइम पे प्रूनिंग करनी है। और फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में आप इसकी हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं। मैंने पिछली बार इसकी हार्ड प्रूनिंग की थी तो इसमें जो डबल ब्रांच निकली है वो उसी के कारण आई है। और हार्ड प्रूनिंग करने से फ्रेंड्स पौधे की स्टेम मोटी होती जाती है और पौधा मजबूत हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, करी पत्ते की हार्ड प्रूनिंग आप सिर्फ दो टाइम ही कर सकते हैं। एक तो आप बारिश के मौसम में कर सकते हैं, नहीं तो आप जनवरी से फरवरी के बीच का महीना चुन लीजिए, तब आप हार्ड प्रूनिंग करिए। और फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसे फर्टिलाइज़र कौन सा देना चाहिए। आप इसके लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में छाछ का इस्तेमाल कर सकते हैं, खट्टे दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना ज़्यादा खट्टा दही होगा, जितना ज़्यादा खट्टा छाछ होगा, उतना ही इसके लिए फ़ायदेमंद होगा। मैं तो फ्रेंड्स जो मार्केट से दही आता है उनके जो पैकेट बचते हैं उनमें थोड़ा सा दही रह जाता है, उनमें मैं पानी भर के रख देती हूँ। एक दो दिन बाद इसको फर्टिलाइज़र के रूप में करी पत्ते में डाल देती हूँ। इससे प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी रहती है। बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है। आप इसे वीक में एक बार यूज़ करेंगे तो आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। नहीं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि एक ग्लास पानी लेना है, उसमें एक चम्मच खट्टा दही डालकर घोल कर रख लीजिए और अपने पौधे को हफ्ते में एक बार दीजिए, पौधा बहुत अच्छा हो जाएगा। और फ्रेंड्स, आप महीने में एक बार इसमें डीएपी यूज़ कर सकते हैं। डीएपी के चार दाने ही बहुत अच्छे होते हैं, बहुत ज़्यादा कमाल करते हैं। इसको यूज़ कैसे करना है, आपको गमले में थोड़ी मिट्टी हटा लेनी है, उसके बाद चार से पाँच दाने आपको गमले में डाल देने हैं, फिर इसको बंद कर देना है। इसको फिर एक दो दिन या तो छाँव में रखिए, नहीं तो अपने पौधे में नमी बनाकर रखेंगे तो पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। बारिश का मौसम है तो आप डीएपी का इस्तेमाल ज़रूर करें, बहुत फ़ायदा होता है। और फ्रेंड्स, करी पत्ते में साल में लगभग दो बार सीड बनते हैं। इनको आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, कटिंग से भी लगा सकते हैं। सीड बहुत ज़्यादा मात्रा में बनते हैं। और एक बात का और ध्यान रखिएगा, जब भी सीड्स बनते हैं तो इनमें पत्तियां कम होने लगती हैं और धीरे-धीरे ये पौधा बीज से भर जाता है और पत्तियाँ कम कर देता है। तो अगर आपको सीड्स से ज़रूरत ना हो तो आप इनके सीड्स को कट करके हटा भी सकते हैं। इनके बीज पकने पर कुछ इस तरह से ब्लैक कलर के हो जाएँगे। यही समय होता है कि इनको आप तोड़ कर रख लीजिए या तो सुखा कर रख लीजिए, नहीं तो इनको ऐसे ही ग्रो कर सकते हैं। ऊपर की सेल हटा दीजिए, तब इनको मिट्टी में लगा दीजिए, नहीं तो इनको ऐसे ही लगा दीजिए, बहुत ही जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं। इनको जर्मिनेट करने का सीज़न बारिश का ही होता है, नहीं तो आप किसी भी मौसम में लगा देंगे तब भी इनके पौधे थोड़ा टाइम लेते हैं लेकिन निकल आते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.